हेलो दोस्तों, YASH Tv की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vodafone Idea share के बारे में। Vodafone Idea ये पिछले कई दिनों से चर्चा में रहा है क्योंकि Vodafone Idea अभी एक पेनी स्टॉक बन चुका है और Vodafone Idea को Government of India save करना चाहता है ताकि telecom market में कंपटीशन बना रहे। सो Vodafone Idea इस penny stock में इन्वेस्ट करके क्या हमें multibagger returns मिल सकते हैं, और अगर Vodafone Idea में हमें 10 से 20 गुना रिटर्न्स मिल सकते हैं तो कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल्स है जहां पर Vodafone Idea में हमें बाइंग करनी चाहिए। सब कुछ डिटेल में बताऊंगा इस वीडियो में। हम Vodafone Idea का fundamental analysis भी करेंगे और फिर कौन से ऐसे इंपॉर्टेंट लेवल्स है जहां पर हमें बाइंग करनी चाहिए उसके बारे में मैं भी आपको डिटेल में बताऊंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए, एंड तक आपको कुछ नया सीखने ज़रूर मिलेगा। Vodafone Idea ये बहुत ही पॉपुलर स्टॉक है इंडियन मार्केट में, जस्ट बिकॉज ये न्यूज़ में बहुत बार आता है और Vodafone Idea ये most actively traded penny stock है इंडियन मार्केट में, क्योंकि Vodafone Idea ये एक दिन में चालीस टका भाग भी जाता है और एक दिन में ये तीस टका तोड़ भी देता है, तो स्टॉक में वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा है। एक्चुअली Government of India ये Vodafone Idea को बचाना चाहती है ताकि मार्केट में कंपटीशन बना रहे। अभी Vodafone Idea के लिए कॉम्पिटिटर्स कौन है, तो Bharti airtel एक है लिस्टेड competitor और दूसरा है Reliance Jio जो कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ के अंडर आता है। तो ये दो मेन competitors है जिनका Vodafone Idea को कंपटीशन है। सो Government of India ने बहुत सारे रिलीफ्स देकर रखे हैं Vodafone Idea को ताकि वो अपने खर्चे मैनेज कर सके और वापस बिजनेस में आ जाए। और Vodafone Idea की जो पेरेंट कंपनी है Vodafone ग्रुप, ये लंदन की कंपनी है, ये भी अभी पैसा इन्वेस्ट करने लगी है Vodafone Idea में ताकि कंपनी के खर्चे मैनेज हो सके। सो इन सब बातों से ये निकलता है कि Vodafone Idea अभी तो बंद नहीं होने वाली, क्योंकि पेरेंट कंपनी ने भरोसा दिखाया है कंपनी में और पैसा इन्वेस्ट किया है। दोस्तों, Vodafone Idea ये अभी प्रोग्रेस कर रहा है और गवर्नमेंट का भी कंपनी को अच्छा सपोर्ट है और बाहर से पेरेंट कंपनी भी अच्छा खासा सपोर्ट दिखा रही है ताकि कंपनी रिवाइव कर सके। तो कोई भी साधारण व्यक्ति यही सोचेगा कि अभी सही वक्त हो सकता है Vodafone Idea में निवेश करने के लिए। लेकिन कोई भी कंपनी में निवेश करने से पहले हमें कंपनी का फाइनेंशियल एनालिसिस करना बहुत ज़रूरी है ताकि हमें कंपनी की फाइनेंशियल पोजीशन के बारे में थोड़ा पता चल सके। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपको मैं फाइनेंशियल एनालिसिस पूरा डिटेल में दिखाऊंगा। प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक देखिए, शायद आपका पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा चेंज हो जाए। दोस्तों, अभी हाल ही में मैंने बहुत सारी वीडियोस अपलोड करी है अपने चैनल पर। दमदार डेट फ्री कंपनी के बारे में मैंने बताया था, जिस वीडियो को आपने बहुत ज़्यादा पसंद किया। उसके बाद टाटा मोटर्स के बारे में fundamental analysis किया था हमने, जो कि आपने बहुत पसंद किया। और एक बेस्ट एफएमसीजी स्टॉक के बारे में बताया था। इस वीडियो को भी आप ज़रूर देखिए, बहुत ही नॉलेजेबल वीडियो है और आपको बहुत कुछ नया सीखने मिल सकता है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ अपडेट देना चाहता हूँ about ventilators in India.
एक्सपर्ट्स का मानना है कि India में अराउंड दो से ढाई लाख वेंटिलेटर्स की ज़रूरत पड़ सकती है in the worst case scenario. लेकिन फ़िलहाल India की सबसे बड़ी हॉस्पिटल चेन के पास सिर्फ हज़ार वेंटिलेटर्स है और सब के सब वेंटिलेटर्स कोरोना पेशेंट्स के लिए यूज़ नहीं हो सकते, क्योंकि ऑलरेडी बहुत सारे वेंटिलेटर्स यूज़ हो रहे हैं for the other patients than corona virus. So ventilators की प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए बहुत सारी इंडियन ऑटोमोबाइल companies आगे आई है, जैसे कि Maruti Suzuki, Tata Motors, Mahindra and Mahindra और भारत फोर्ज। बहुत सारी पब्लिक सेक्टर companies भी है, जैसे कि बी एच ई एल और भारत इलेक्ट्रॉनिक्स, ये भी अपना योगदान देना चाहती है ताकि देश को बचाया जा सके। बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स ये हाईलाइट कर रहे हैं कि मारुति सुजुकी ने ज़ीरो सेल्स रिकॉर्ड किया, उसके बाद टाटा मोटर्स का भी कोई सेल नहीं हुआ है in the month of March and April. लेकिन कोई भी इस बात को हाईलाइट नहीं कर रहा है कि ये companies अपना बिजनेस छोड़कर देश को बचाने में लगी है ताकि देश का अच्छा हो सके। सो दोस्तों, हमें प्राउड फील करना चाहिए कि ऐसी बढ़िया companies देश को बचाने के लिए बहुत मेहनत कर रही है। तो चलिए दोस्तों, अभी हमारे टॉपिक पर वापस आते हैं, जो कि है idea Vodafone limited. Idea Vodafone ये शेयर बहुत ही ज़्यादा नीचे गिर चुका है। ऑलमोस्ट हंड्रेड रुपीज़ के लेवल से idea Vodafone अभी चार रुपये पर आ गया है। सो फ्रेंड्स, idea Vodafone में अगर हम देखें तो 2015 से हंड्रेड रुपीज़ के लेवल से अभी 2020 में idea Vodafone चार रुपये पर गिर चुका है, यानी ऑलमोस्ट 95% का वेल्थ डिस्ट्रक्शन हुआ है idea Vodafone में। तो दोस्तों, बढ़ते हैं idea Vodafone के फाइनेंशियल्स पे। पहले हम देखते हैं idea Vodafone का मार्केट कैपिटल ये 11,900 करोड़ है। बाद में share price ये चार रुपया चल रहा है और क-, इसका फेस वैल्यू जो है ये दस रुपया है, यानी कंपनी का जो मार्केट प्राइस है वो श-, अपनी फेस वैल्यू से भी कम हो चुका है। उसके बाद बुक वैल्यू देखेंगे तो एट रुपीज़ दिखा रहा है, क्यों दिखा रहा है ये मुझे नहीं पता। उसके बाद कंपनी का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड ये माइनस सेवन परसेंट है, यानी कंपनी अगर सौ रुपया इन्वेस्ट कर रही है तो माइनस सेवन परसेंट कमा रही है, यानी कंपनी को लॉस हो रहा है। तो कंपनी के पास ऑलमोस्ट नाइन्टी थ्री रुपीज़ बच जाते हैं सौ रुपीज़ इन्वेस्ट करने के बाद। उसके बाद रिटर्न ऑन इक्विटी ये माइनस थर्टी सेवन परसेंट है। ऑब्वियसली तीन चार साल में ऑलमोस्ट नाइन्टी सिक्स परसेंट लोगों का पैसा डूब चुका है idea Vodafone में, तो ये तो होना ही था। अभी हम बढ़ते हैं idea Vodafone की बैलेंस शीट में। सबसे पहले idea Vodafone का शेयर कैपिटल ये 28,700 करोड़ हो चुका है, जो कि मार्च 2017 में 3,600 करोड़ था। यानी कंपनी अगर लोन रीपे नहीं कर पा रही है तो कंपनी उन डेटर्स को शेयर इशू कर देती है और इस चक्कर में उनका शेयर कैपिटल बढ़ते जा रहा है। idea Vodafone के रिजर्व्स ये minus four thousand six hundred crore के है। उसके बाद उनकी बोरोइंग्स, ये सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है। idea Vodafone की बोरोइंग्स ये ऑलमोस्ट वन लाख करोड़ के आसपास है।
अगर हम नोटिस करें तो कंपनी का जो मार्केट कैपिटल है उससे टेन टाइम्स ज़्यादा इसकी बोरोइंग्स ही है। सो दोस्तों, जैसा मैंने पहले बताया था, कंपनी का 11,900 करोड़ का मार्केट कैपिटल है और उसके सामने कंपनी के लोन्स जो है वो ऑलमोस्ट वन लाख करोड़ रुपीज़ है। सो ये देखकर ही पिक्चर क्लियर हो जाना चाहिए कि आपको Vodafone Idea में इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। लेकिन फिर भी आपको और तसल्ली देने के लिए हम लोग प्रॉफिट एंड लॉस पे बढ़ते हैं। सो कंपनी का सेल्स तो बहुत ही बढ़िया था, थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का कंपनी ने सेल्स किया है 2019 में। उसके बाद कंपनी के एक्सपेंसेस ये थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ है। सो थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ में से थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ सिर्फ एक्सपेंसेस है। उसके बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट्स ये वन सिक्स थ्री ज़ीरो करोड़ है। सो ये बहुत ही छोटा पार्ट है थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का जो उन्हें प्रॉफिट्स में मिल रहा है। उसके बाद उनके इंटरेस्ट, ये सबसे मेन पॉइंट है। कंपनी का जो भी प्रॉफिट्स आता है ज़्यादातर इंटरेस्ट में ही चला जाता है और प्रॉफिट्स सिर्फ सोलह सौ करोड़ के है। उसके सामने इंटरेस्ट जो है कंपनी को भरना पड़ रहा है ये नौ हज़ार करोड़ का है। उसके बाद डेप्रिसिएशन आ जाता है, वो भी एक बड़ा नंबर होता है। तो कंपनी ऑलमोस्ट हर बार लॉस ही बुक करती है क्योंकि कंपनी अपने खर्चे मैनेज नहीं कर पा रही है। कंपनी के लोन्स दिन भर दिन बढ़ते जा रहे हैं और प्रॉफिट्स ये है कम होते जा रहे हैं। सो कंपनी के लिए ये बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है। तो दोस्तों, इसके बाद कंपनी को 58,000 करोड़ के ए जी आर ड्यूज़ पे करने हैं गवर्नमेंट को, तो उसके लिए कंपनी को अलग से लोन लेना पड़ेगा। इसके बाद Vodafone की जो पेरेंट कंपनी है वो 200 मिलियन डॉलर्स इन्वेस्ट करने वाली है कंपनी के ऑपरेशंस बढ़ाने के लिए, लेकिन ये 200 मिलियन डॉलर्स अराउंड 1500 करोड़ हो जाते हैं। सो ये एक बहुत ही छोटा अमाउंट हो जाएगा Vodafone Idea के लिए। और ये लोग इतने से पैसों में अपनी एक लाख करोड़ की डेट कैसे रीपे करेंगे। उसके बाद कंपनी को ऐसा बताया जा रहा था कि 4700 करोड़ का टैक्स रिबेट मिलने वाला है from the government of India, लेकिन एक्चुअली कंपनी को सिर्फ 730 करोड़ मिले हैं टैक्स रिबेट में। तो ये इसके लिए मीडियाज़ ने हाइप क्रिएट किया था और स्टॉक प्राइस बहुत ज़्यादा भागे थे। दोस्तों, मनी वाइज ये बहुत बड़ा अमाउंट है, लेकिन एक्चुअली 730 करोड़ ये Vodafone Idea के लिए अभी फ़िलहाल तो कुछ भी नहीं है क्योंकि उनकी डेट अराउंड एक लाख करोड़ रुपीस के ऊपर है। सो 730 करोड़ ये बहुत ही छोटा अमाउंट है और इस चीज़ से पता नहीं है मतलब वो लोग क्या पे ऑफ कर पाएंगे और क्या खुद के लिए रखेंगे। अपार्ट फ्रॉम दिस, अगर कंपनी को कंपटीशन में रहना है तो कंपनी को 5G में अपग्रेड करना ही पड़ेगा, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और 5G में अपग्रेड करने के लिए स्पेक्ट्रम में ऑलमोस्ट पचास हज़ार करोड़ रुपया चला जाएगा। ये मिनिमम अमाउंट मैं बता रहा हूँ स्पेक्ट्रम के लिए, ये अमाउंट दो लाख करोड़ के ऊपर भी जा सकता है। सो अगर सब कुछ हम लोग जोड़ दे तो कंपनी का डेट जो है ये ऑलमोस्ट दो लाख करोड़ के आसपास पहुंच सकता है, जो कि एक बहुत बड़ा नंबर हो जाएगा बाद में डेट रीपे करने के लिए।
सो दोस्तों, एक बार आप खुद सोच कर देख लीजिए, क्या Vodafone Idea पहले अपने डेटर्स को रीपे करेगा या फिर अपने share holders को रिवॉर्ड करेगा? अगर आपको लगता है कि share holders को रिवॉर्ड करेगा तो आपको Vodafone Idea ज़रूर लेना चाहिए, लेकिन मेरे हिसाब से मुझे लगता है कि Vodafone Idea से हमें दूर रहना चाहिए, क्योंकि Vodafone Idea बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहता है और स्टॉक जब भी गिरता है तो बहुत ज़्यादा गिरता है, तो इसीलिए हमें Vodafone Idea से दूर रहना चाहिए। और दोस्तों, ये बात मैं अभी नहीं कह रहा हूँ, बहुत पहले से कह रहा हूँ कि हमें न्यूज़ वाले स्टॉक से दूर रहना है। क्वालिटी स्टॉक्स पकड़िए और उनमें इन्वेस्ट करते रहिए, आपको मल्टी बैगर रिटर्न ज़रूर मिलेंगे। दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। अगर आपने YASH Tv को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ YASH Tv को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आगे आपको बहुत ही ज़्यादा एजुकेटिव कंटेंट मिलने वाला है।